हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account Sure Solution में। आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज के टॉपिक में मैं आपके लिए Busy Bill Format के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, अगर आप इस बिल फॉर्मेट को परचेज करना चाहते हो तो ये बिल फॉर्मेट के बारे में आपके लिए डिटेल में आपके लिए बताया जाएगा। ये बिल फॉर्मेट है Tally का Half Page का जो बिल फॉर्मेट है, इस तरीके से बनाया गया बिल फॉर्मेट है। और ये जैसे आप Busy से प्रिंट करते हो तो इसमें मैक्सिमम आप 34 आइटम प्रिंट करा सकते हो। दोस्तों, जो Busy Bill Format है आप लोग इस्तेमाल करते होंगे, जो भी आप फॉर्मेट इस्तेमाल करते हो, या तो आपने कंपनी का जो डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट आता है उसमें आप प्रिंट आउट निकालते हो, जो अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग जो भी फॉर्मेट बनवाते हो या आप उसमें निकालते हो। लेकिन एक प्रॉब्लम आती है कि जैसे आप Half Page में जो प्रिंट आउट निकालते हो, यानी एक इनवॉइस में ओपन करता हूँ और यहाँ पे मैंने एक इनवॉइस ओपन किया और जैसे आप इसको Half Page में जो कंपनी का डिफ़ॉल्ट Half Page आता है उसमें अगर इसका प्रिंट आउट निकालते हो तो इसका एक बार मैं प्रिंट चेक करके आपके लिए दिखा देता हूँ। मैंने जो बिल फॉर्मेट बना रखा है उसमें आपके ज़्यादा आइटम आ जाएंगे और ये जो कंपनी का है, कंपनी का बिल फॉर्मेट है, इसमें चेक करके देख लेते हैं इसमें मैक्सिमम कितने आइटम प्रिंट हो सकते हैं, सेवन या एट या नाइन हो सकते हैं, इससे ज़्यादा आइटम इसमें प्रिंट नहीं हो सकते। लेकिन जो मैंने भी जो बिल फॉर्मेट बना रखा है तो दोस्तों इसमें अगर आप चेक करते हो तो ये बिल्कुल Half Page है और एक पेज पे आप दो प्रिंट निकाल सकते हो। इससे क्या है, आपकी पेपर की भी बचत रहेगी। बहुत से कस्टमर ऐसे आते हैं जैसे मान लो आप फुल पेज का इस्तेमाल करते हो और आपके पास वो एक ही आइटम लेके जाता है या दो आइटम लेके जाता है तो आपका पेपर वेस्ट होता है। बिल फॉर्मेट है आपके पास नहीं है तो आप फुल पेज में निकालोगे तो पेपर वेस्ट जाता है, जबकि उसका Half Page में भी काम चल सकता है। लेकिन इसमें भी आप एट या नाइन आइटम आप इसमें प्रिंट करा सकते हो। अगर देखें इसका डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट, तो डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट में भी आप एक बार मैं डिफ़ॉल्ट फॉर्मेट का भी आपके लिए दिखा देता हूँ। फोर नंबर का बिल इनवॉइस ओपन किया, इसके बाद इसका प्रिंट प्रीव्यू चेक कर लेते हैं और इसका जो स्टैंडर्ड वाला अगर मैं चेक करता हूँ तो आप देख सकते हो कि इसमें कितने आइटम हैं, इसमें थर्टी फोर आइटम है। और अगर इसका मैं प्रिंट चेक करता हूं तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे कितने आइटम आ रहे हैं, इसके थर्टी वन तो इसमें आ रहे हैं, लेकिन ये नेक्स्ट पेज पे जा रहा है और नेक्स्ट पेज अगर चेक करते हैं तो इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपके ट्वेंटी फाइव, इससे ज़्यादा आपके आइटम नहीं आ सकते। ये फुल पेज के बारे में आपके लिए बता रहा हूँ जो कंपनी का डिफ़ॉल्ट आता है। लेकिन जो मैंने बिल फॉर्मेट बना रखा है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों आप लोग जैसे आपने अगर Tally का सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किया है तो Tally में एक जो फॉर्मेट निकलता है, जैसे आपका फुल पेज होता है, फुल पेज का जो लैंडस्केप आप करते हो उसमें से हाफ जो होता है, मतलब जैसे खड़ा साइज, एक बार मैं आपके लिए दिखा देता हूँ, उससे आपको जल्दी समझ में आएगा। तो जैसे इसके अंदर कितने आइटम है, इसके अंदर जो आइटम है कितने आइटम है, 33 आइटम इसके अंदर है। और इसमें आप एडिशनल फीड जैसे ऐड करना चाहते हो, जैसे आपका होलसेल का काम है, यानी आप जैसे होलसेलर जो रहते हैं उनके पास आइटम ज़्यादा होते हैं, यानी मतलब जो कस्टमर आते हैं वो केस में माल लेके जाते हैं, या फिर जैसे मान लो उन्होंने अकाउंट भी खोल रखा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जैसे आप उनके नाम पे जैसे जो भी होलसेलर है वो 10, 20, 30, 40 कितने भी आइटम बेच सकता है। तो ऐसी सिचुएशन में उनके जो बिल के जो पेज है, अगर इस बिल को Half Page में निकालते हो तो अभी आपके लिए मैं बता दूं कि कितने पेज आपके निकलेंगे, यानी 4 4 8 पेज निकलेंगे। अगर दो कॉपी भी आप निकालते हो तो 8 पेज निकलेंगे, तब जाके आपका काम चलेगा। लेकिन मैंने जो बिल Format बना रखा है इसमें आप एक ही बिल में ये सारे जो 33 आइटम है वो प्रिंट करा सकते हो, और जो भी कस्टमर की मैक्सिमम डिटेल आपको चाहिए वो भी आपको उस बिल Format में आपको मिल जाएगी। तो एक बार वो जो बिल Format है उसके बारे में एक बार उस पर मैं प्रिंट करके आपके लिए दिखाता हूँ, यानी प्रीव्यू करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि 33 आइटम है इसके अंदर, और इसको जैसे सेल्स इनवॉइस पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे लास्ट में मैंने बना रखा है, नाम लिख रखा है, टेली Half Page के नाम से लिख रखा है। इसके बाद प्रीव्यू करता हूँ, प्रीव्यू करके एक बार मैं दिखा देता हूँ कि जैसे आपके लिए इसको जूम करके दिखा देता हूँ। अब आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे आपको जो भी चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, यानी जैसे आपके जीएसटी नंबर, आपके जो भी कंपनी का नाम, कंपनी का एड्रेस, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी, और जो भी लिखा रहता है जैसे ओरिजिनल कॉपी है, सेकंड कॉपी है, थर्ड कॉपी है, इस टाइप से भी आपके यहाँ पे लिखा हुआ आएगा। इसमें पार्टी का नाम, जीएसटी नंबर, मोबाइल नंबर आप लिखना चाहते हो तो मोबाइल नंबर, ये मैंने इस हिसाब से डिजाइन किया है कि इसमें जैसे इनवॉइस नंबर आएगा, बिल की डेट आएगी, बिल मोड क्रेडिट का है या कैश का है। बहुत से लोग क्या करते हैं, मैंने काफ़ी लोगों के जैसे डेटा चेक करता हूँ तो उसमें कैश या क्रेडिट का ऐसा कोई रहता ही नहीं है, मतलब वो करते ही नहीं है, उनको जानकारी नहीं है। लेकिन दोस्तों एक चीज़ आपको ज़रूर ध्यान रखनी है, कोई भी आपका इनवॉइस है तो आपके इनवॉइस पे कैश या क्रेडिट कुछ उस पर लिखा हुआ होना चाहिए, क्योंकि मार्केट में क्या होता है कि ज़्यादातर जो होलसेलर या किसी ने किसी डिस्ट्रीब्यूटर का काम ले रखा है तो मार्केट में जैसे सप्लाई करने जाते हैं तो काफ़ी प्रॉब्लम आती है। ये इसलिए आती है कि पार्टी ये भी बोल सकती है कि सर इस ये तो बिल कैश का है, मैंने पे, इसका पेमेंट कर दिया, लेकिन आपके पास कोई प्रूफ नहीं है क्योंकि आपके बिल पे प्रिंट नहीं है। तो दोस्तों ये जो बिल मोड है ये एडिशनल ऑप्शन है, और ये जैसे नया जो बिल Format बनता है उस पर इसको ऐड करा सकते हैं। और इसमें जैसे क्रेडिट है बिल तो क्रेडिट आएगा, कैश है तो कैश आएगा।
और इसके अलावा जैसे पार्टी का मोबाइल नंबर है तो पार्टी का मोबाइल नंबर भी यहाँ पे आप प्रिंट करा सकते हो। फाइनल बैलेंस मैंने लिख रखा है। अगर आपने किसी पार्टी का बिल बनाया, उसका पहले का बैलेंस दस हज़ार रुपये है, अभी का बीस हज़ार है, तो यहाँ पे फाइनल बैलेंस टोटल तीस हज़ार रुपये यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। लेकिन मैंने इस पार्टी का जो बिल बना रखा है वो कैश का बिल है, इसलिए यहाँ पे कोई इसका पेमेंट बाकी नहीं आया है। जो भी आपकी रिक्वायरमेंट की चीज़ें हैं, यानी आपका जो सीरियल नंबर है, आइटम का नाम है, एच एस एन कोड है, एम आर पी है, इसके हिसाब से आप इसमें जो भी डिस्काउंट है, जी एस टी का टैक्स रेट है, इस इनवॉइस के माध्यम से आप आराम से समझ सकते हो कि इसमें क्या-क्या बताया गया है। जो भी आपकी रिक्वायरमेंट की चीज़ें हैं ये सारी इसमें अवेलेबल हैं। इसमें जैसे आ, अगर आपने कोई डिस्काउंट काट रखा है तो डिस्काउंट का जो परसेंटेज है वो भी यहाँ पे शो होगा, और आपकी जो लिस्ट प्राइस है कितनी है, कितना टैक्स है, कितना टैक्स पर इसका टैक्स परसेंटेज है, टोटल अमाउंट कितना है। और इसके बाद नीचे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे इसकी टैक्स की डिटेल, यानी 18% का कितना ग्रोस अमाउंट है, 5% का कितना है, एग्जेम्प्टेड का कितना है, और इसकी टैक्स की जो समरी है वो भी आप देख पा रहे हो। और यहाँ पे इस पे नीचे रिसीवर का सिग्नेचर है और आपकी जो भी कंपनी के ऑथराइज सिग्नेचर है वो भी आप यहाँ पे प्रिंट करा सकते हो यहाँ पे। और इसके अलावा कुछ एडिशनल चीज़ें आपको ऐड करवानी है तो वो भी आप करवा सकते हो। तो दोस्तों ये जो बिल Format है इसको आपको समझना है। तो इसमें मैंने जो भी इसके अंदर है वो सारी चीज़ें आपके लिए बता दी है। यानी जो आपका पेज होता है, यानी ये ए फोर का पेज है, यूँ समझो यूँ ए फोर का पेज है, लेकिन ये जैसे आपके लिए मैंने अभी बताया था कि ये ए फोर का हाफ, हाफ का भी हॉरिजेंटल क्या बोलते हैं इसको, जो भी है इसको इस टाइप से निकलेगा प्रिंट आउट। ये जो से आप आपके बिल को सीधा रखते हो वैसे ये टेढ़ा करके रखना पड़ेगा, इस तरीके से जब प्रिंट करा सकते हो। आपने जिसे अगर Tally Software अगर इस्तेमाल करते हो तो इसमें जो आपका Tally Software होता है इसमें इस तरह का बिल निकलता है। इसमें मैक्सिमम ज़्यादा आइटम आप प्रिंट करा सकते हो। ये मैंने इसकी Configuration इस तरीके से करी है ताकि इसमें जो 33 है अगर इसमें थोड़ा स्पेस और भी कर सकते हैं, एक या दो आइटम और भी बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों आप भी अगर इस Format को Purchase करना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। और दूसरा जो Format है यानी इसका जो Half Page के बारे में अगर मैं आपके लिए बताता हूँ तो Half Page में एक बार चेक करके आपके लिए दिखा देता हूँ कि Half Page में अगर मैं इसकी कॉपी निकालता हूँ तो कितने पेज इसके निकलते हैं। एक बार चेक करके देख लेते हैं कि जो आपका Half Page का है तो इसमें कितनी कॉपी निकल रही है आपकी, यानी दूसरा पेज, यानी आपका कितनी बचत आपकी इसमें हो रही है, यानी इसमें दो पेज आपके वेस्ट जाएंगे, लेकिन उसमें जो मैंने आपके लिए जो फॉर्मेट बताया है उसमें आपके ये वाला जो पेज है इसी में आपका काम चल रहा है, यानी ये जो प्रिंट हो रहा है ये बिल्कुल खड़ा हो रहा है, लेकिन इसमें इस टाइप से जैसे item number one, item number two, item number three इस तरीके से है। आपका जो पेपर है इस तरीके से आप लगाओगे, जैसे ये बीच में से कट किया और ऐसे आप खड़े लगाते हो, ऐसे इसको इस तरीके से आपको लगाना पड़ेगा। और लगाने के बाद जो भी आपकी रिक्वायरमेंट की चीज़ें हैं वो आराम से आप प्रिंट कर सकते हो। तो ये जो बिल Format मैंने आपके लिए बताया है तो इसमें ये Tally का बिल Format का जैसा आप समझ सकते हो कि Tally का जो Format आता है Half Page का, वो इसी तरीके का आता है। इसमें ज़्यादा आइटम आप प्रिंट करा सकते हो। दूसरा ये जो आपका Half Page होता है इसमें इस तरीके से आता है, इसमें ज़्यादा आइटम नहीं आते हैं। इसमें आपके जैसे सात या आठ आइटम से इससे ज़्यादा नहीं आ सकते। बाकी ए फोर का तो आपको पता है ही सही कि किस तरीके से स्टैंडर्ड वाला निकलता है। इसमें भी अगर आप जो ए फोर का बिल Format अगर आप अपने अकॉर्डिंग बनवाना चाहते हो तो भी आप कमेंट कर सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो ऐसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएँ। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों अगर आपको Busy Software से रिलेटेड कोई भी आपको प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो और अपना जो Telegram Group है उसको आप ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे भी आपकी प्रॉब्लम शेयर कर सकते हो। Thank you.